नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं समाकलन के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि राज्य बोर्ड में पिछले कुछ वर्षों में पूछे जा चुके हैं। हम उन्हीं कुछ प्रश्नों को लेकर यहाँ पे हल करेंगे, जिसमें से पहला प्रश्न हमने लिया है समाकलन e की घात x d, जिसकी सीमाएं यहाँ पे दे रखी हैं जीरो से एक तक। इसका आपको मान ज्ञात करना है। तो आप जानते हैं कि यह है एक निश्चित समाकलन का प्रश्न। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, ये मान के चलोगे कि इसमें सीमाएं अगर नहीं होती तो e की घात x का समाकलन क्या होता। तो इसे आप लिखेंगे i बराबर समाकलन जीरो टू वन e की घात x dx, ठीक है। और e की घात x का समाकलन क्या होगा, e की घात x, और इस पे आप यहाँ पे फिर लिमिट लगा दोगे जीरो से वन तक। अब जब आप इसमें लिमिट रखोगे तो क्या आएगा बताइए, पहले कौन सी लिमिट रखोगे इन दोनों में से, उच्च सीमा या निम्न सीमा? उच्च सीमा, राइट। यहाँ पे आप रखेंगे उच्च सीमा e की घात एक माइनस फिर निम्न सीमा मतलब e की घात जीरो। आप जानते हैं कि किसी की भी घात जीरो होती है तो वो क्या होता है, एक हो जाता है। और e की घात एक को आप लिखेंगे e और e की घात जीरो को आप लिखेंगे वन। तो इसका समाकलन क्या आया, e माइनस वन। अगला प्रश्न देखिए जो इस प्रकार से है। इसमें आपको समाकलन करना है sine tan inverse x upon one plus x square का। इस प्रकार के प्रश्नों में क्या करते थे, आपको जब भी इस तरीके का मिला जुला एक संयुक्त फलन मिलता था तो वहां पे आप ऐसा फलन ढूंढते थे जिसका अवकलन आपको वहां पे मिल रहा हो। यहाँ आपको किसी का अवकलन मिल रहा है बताइए, तो हम देखते हैं कि हमारे पास फलन कौन कौन से हैं। एक तो हमारे पास फलन है साइन एक्स, दूसरा फलन है tan इनवर्स x और तीसरा फलन है one upon one plus x square. तो क्या इनमें से कोई किसी का अवकलन है? तो आप जानते हैं कि tan इनवर्स x का अवकलन होता है वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो अगर किसी प्रश्न में आपको उसका अवकलन दिख रहा है तो आप उसको क्या ले लेते हैं? T। तो इधर आप कहेंगे माना tan इनवर्स x बराबर t। उससे क्या होगा? उससे ये होगा कि जब आप इनका अवकलन करेंगे तो tan इनवर्स x का अवकलन आएगा one upon one plus x square d x और इसका अवकलन क्या आएगा? dt, है ना? और यहाँ पे जो one upon one plus x square d x आपके पास बनेगा, इस पूरे को क्या लिखेंगे? dt के बराबर। तो अगर आपके पास ये फलन i के बराबर है तो आप क्या कहेंगे कि i क्या होगा? आप कहेंगे i बराबर समाकलन साइन tan इनवर्स x मतलब कि t, तो यहाँ आ जाएगा t, और one upon one plus x square d x कितना हो जाएगा? dt। तो अब आपको ये फलन सरल लग रहा है, इसका इजीली हो जाएगा ना समाकलन। साइन t का समाकलन क्या हो जाएगा? कॉस t या माइनस कॉस t? बताइए। साइन t का अवकलन होता है प्लस का कॉस t, लेकिन साइन t का समाकलन क्या होता है? माइनस का कॉस t। बिल्कुल ठीक। अब क्या करेंगे? अब हम ये t को वापस बदल देंगे किससे? tan इनवर्स x से। तो यहाँ पे आपको i का मान क्या मिलेगा? I बराबर माइनस कॉस और t का मान था tan इनवर्स x, तो यहाँ पे आप लिखेंगे tan इनवर्स x और इधर प्लस c भी आता है तो यहाँ पे आप लिखेंगे प्लस c। अनिश्चित समाकलन में समाकलन करने के बाद आपको यहाँ पे एक नियतांक भी देना होता है, याद है ना? ये वाला प्रश्न देखिए, यहाँ पे आपको ये फलन दिया है one upon x plus two into x plus three. इसका x के सापेक्ष आपको समाकलन करना है। x के सापेक्ष समाकलन करना मतलब ये होगा i बराबर समाकलन one upon x plus two x plus three और यहाँ पे अवकलज आएगा x का मतलब कि dx। आपको बताया था कि जब भी एक बटा यहाँ पे कोई एक बहुपद होगा और यहाँ पे दूसरा बहुपद होगा तो इसको आप आंशिक भिन्न की मदद से करते हैं। इसको आप a अपॉन ये पहले वाला बहुपद प्लस b अपॉन ये दूसरे वाला बहुपद ऐसा लिख लेते हैं, है ना? और उसके बाद इसका समाकलन बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो चलिए इसी प्रकार से इसको a upon x plus two और b upon x plus three का योग करके इसको हल करके देखिए।
तो आंशिक भिन्न की मदद से आप इसको लिख सकेंगे one upon x plus two x plus three बराबर a upon x plus two plus b upon x plus three, ऐसा लिखेंगे। और फिर इन दोनों की तुलना करने के बाद आप यहाँ पे a और b का मान निकालेंगे। इन दोनों की तुलना कैसे करेंगे? यहाँ पे आप एलसीएम लेंगे x plus two x plus three और यहाँ आएगा a into x plus three plus b into x plus two. इसकी तुलना आप करेंगे one upon x plus two x plus three से। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे इन दोनों के हर तो समान है, तो इसका मतलब इसको थोड़ा हल कीजिए तो ये आएगा a x plus b x plus three a plus two b बराबर एक। तो x वाला जो पद होगा उसको x वाले पद के साथ तुलना करेंगे और कांस्टेंट की कांस्टेंट के साथ। तो यहाँ आप देख रहे हैं x वाला पद क्या बना, इसको आप लिख सकते हैं a plus b of x plus three a plus two b बराबर एक। तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं, देखिए इधर तो x वाला पद नहीं है ना, और इधर x वाला पद है a प्लस बी, तो जब बाएं पक्ष में x वाला है ही नहीं तो आप a प्लस बी को जीरो के बराबर लिखेंगे। और ये जो कांस्टेंट है three a plus two b, इसको किसके बराबर लिखेंगे बताइए? Three a plus two b को आप एक के बराबर लिखेंगे, राइट। इन दोनों समीकरणों को हल करके आपको a का मान क्या मिलेगा? आपको a का मान मिलेगा एक और b का मान मिलेगा माइनस का एक। इन दोनों समीकरणों को हल करना आता है ना। यहाँ पे अगर इस समीकरण को तीन से गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा three a plus three b बराबर जीरो, और इसको इसके नीचे रखेंगे three a plus two b बराबर एक, दोनों को घटा देंगे ये कट जाएगा, three b minus two b कितना हो जाएगा बी बराबर ये हो जाएगा माइनस का एक। अब ये बी का मान हम इसमें रखेंगे तो ए प्लस माइनस वन बराबर जीरो, तो यहाँ से ए का मान आ जाएगा एक, राइट। तो ए और बी के मान इन दोनों समीकरणों को विलोपन विधि से हल करके, प्रतिस्थापन विधि या किसी भी एक विधि से हल करके आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो अब हम i का मान क्या लिख सकते हैं, i बराबर समाकलन, अब ये जो पूरा फलन था ये a upon x plus two plus b upon x plus three के रूप में लिखेंगे, जहां पे a का मान होगा वन, मतलब आप लिखेंगे one upon x plus two और b का मान है माइनस वन, तो आप इसे लिखेंगे minus one upon x plus three और इस पूरे का अवकलज होगा dx, राइट। अब इसका समाकलन करना बहुत इजी चीज है, आप जानते हैं।
कि यहाँ पे इसका समाकलन कैसे कर सकते हैं, इन दोनों को अलग अलग करके। आप इसको कह सकते हैं समाकलन one upon x plus two d x minus समाकलन one upon x plus three d x, right. ये हो जाएगा I one और ये हो जाएगा आई टू। तो आप क्या कहेंगे, आई बराबर क्या हुआ, I one plus I two. अब हम इन दोनों का समाकलन एक साथ करेंगे तो I बराबर इसका समाकलन क्या हो जाएगा, log x plus two होगा, प्लस में क्या आएगा c, और इसके लिए हम c1 लिख देते हैं कि I1 के लिए c1 लिख देते हैं, माइनस इसका समाकलन क्या होगा, log x plus three plus c two लिख देते हैं आई टू के लिए। अब आप जानते हैं कि कांस्टेंट है तो इसका योग करो या इसको घटाओ तो क्या आएगा, एक कांस्टेंट ही आएगा। तो i का मान आप क्या लिख सकते हैं, i बराबर ये हो जाएगा log, इसको आप a कह सकते हैं, इसको b कह सकते हैं। Log a minus log b क्या होता है, log a upon b। तो आप इसको x plus two upon x plus three लिख सकते हैं log के सूत्र से, और प्लस c, क्योंकि c1 माइनस सी टू एक कांस्टेंट ही आएगा और उस कांस्टेंट को हम c से दिखा रहे हैं। तो इस दिए गए फलन का x के सापेक्ष समाकलन आएगा वो इस प्रकार आएगा। कुछ बच्चे यहाँ पे सोच रहे होंगे कि इसका समाकलन सीधा log में कैसे आ गया, क्या कोई सोच रहा है ऐसा? आपने समाकलन की प्रतिस्थापन विधि पढ़ी थी जिसमें हम उसका प्रतिस्थापन करते थे। जैसे यहाँ पे हमें समाकलन one upon x plus two d x निकालना था, तो यहाँ पे हम x plus टू को क्या ले सकते हैं, t ले सकते हैं, और इससे आपको dx का मान क्या मिलेगा, dt मिलेगा। तो यहाँ आप इसको जब प्रतिस्थापित करोगे तो ये हो जाएगा t और ये हो जाएगा dt। आप जानते हैं कि log t का जो अवकलन आएगा वो वन अपॉन टी आएगा, तो इसका जो समाकलन आएगा वो log t आता है ना, तो इसका समाकलन log t हो जाएगा। और t का मान क्या था, t था x plus टू, तो इसका मतलब यहाँ पे x plus टू आ जाता है। इसको आप सीधे से ये समझ सकते हो, अगर आपको किसी हर का अवकलन उसके अंश में दिख रहा है तो वो पूरा हर log में आ जाता है। सिंपल सा समाकलन करने का तरीका एक ट्रिक है, मतलब आपको समझने के लिए कि अगर नीचे वाले फलन का अवकलन ऊपर दिख रहा है तो उस पूरे का समाकलन log में आ जाता है। आप जानते हैं कि x plus टू का अवकलन क्या होता है, x plus टू का अवकलन होगा dx, और dx है ना यहाँ पे ऊपर, तो इस पूरे का समाकलन क्या हो जाएगा log, और ये जो हर है वो आ जाएगा log के साथ। ऐसे ही यहाँ पे हुआ था, ठीक है। और फिर यहाँ पे हमने log a minus log b का गुणधर्म यूज किया और उसके बाद इसको हल कर दिया, राइट, जिससे कि हमें ये इसका हल मिला।
यहाँ पे हमने कौन सी विधि लगाई है? यहाँ पे हमने आंशिक भिन्न की विधि लगाई है। आंशिक विधि का सारा प्रोसीजर आपको पता है ना? तो उसमें जो पहले टाइप का आंशिक भिन्न था, वही वाला ये सिंपल सा क्वेश्चन था, कोई मुश्किल नहीं था ये। आंशिक विधि के प्रयोग से बहुत ही आसानी से हो गया ये, राइट? इस प्रश्न को देखिए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। यहाँ पे आपको निश्चित समाकलन के गुणधर्मों का प्रयोग करना पड़ेगा और ये क्वेश्चन बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो जल्दी से इसको देख के बताइए कि इसमें हमें सबसे पहला स्टेप करना क्या होगा। मैं आपको यहाँ पे एक हिंट देती हूँ कि टेन को आप यहाँ साइन और कॉस में तोड़ लीजिए और उसके बाद इसको हल करके देखिए। तो शुरू करिए। यहाँ पे हम सब कुछ ऐसा कैसा लिखेंगे, ये पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री की लिमिट हो गई, ये हो गया d x upon one plus tan को क्या कहा मैंने कि साइन और कॉस में तोड़ लेंगे, तो ये हो जाएगा sine x upon root cos x, right. अब इसको तोड़ा है तो हल तो करना ही पड़ेगा, इसको एलसीएम लेके थोड़ा सा हल करते हैं। इसको हल करने पर मिलेगा आपको ये होगा पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री। जब इसका आप एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा रूट कॉस एक्स और रूट कॉस एक्स यहाँ भी आएगा, प्लस ये होगा रूट साइन एक्स और ऊपर है वन, तो क्या इस रूट कॉस एक्स को ऊपर नहीं लिखा जा सकता? मतलब ये इस प्रकार से लिखा जा सकता है ना, root cos x upon root sine x plus root cos x d x लिखा जा सकता है ऐसा। अब यहाँ पे आके आप सोचेंगे कि इसका समाकलन कैसे होगा। अगर आपको थोड़ा सा याद आ रहा होगा ना कि यहाँ पे अगर हम कुछ ऐसा बना लें कि जैसे ये है cos x upon sin x plus cos x और ऐसा ही हमारे पास बन जाए sin x upon root sin x plus cos x, तो क्या होगा, इन दोनों का हम योग कर पाएंगे। और इन दोनों का योग करने पर देखिए ये जो होगा ना हर, ये तो एक जैसा होगा और ऊपर भी बन जाएगा sine x plus cos x और ये कैंसिल होके ना सिर्फ वन बन जाएगा, तो बहुत आसान नहीं हो जाएगा हमारा क्वेश्चन। आप जानते हैं कि निश्चित समाकलन में ज्यादा से ज्यादा प्रश्नों में यही मेथड यूज होता है, लेकिन अब प्रश्न ये उठता है कि ये बनेगा कैसे। अगर हम करते हैं 90 माइनस थीटा, तो उसके लिए हमें एंगल तो चाहिए 90, है ना, लेकिन यहाँ पे एंगल तो हमारे पास पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री का है, तो क्या कर सकते हैं, ये 90 माइनस थीटा हम करते कैसे? जब आपको समाकलन में लिमिट दे रखी होती है जीरो से pi by two of f x, तो आप करते थे f pi by two minus x. क्यों करते थे ऐसा? क्योंकि zero plus pi by two minus x ऐसा कर सकते हैं ना। मतलब अगर आपको एक लिमिट ए से बी दे रखी हो एफ एक्स में, तो आप क्या करते हैं, f a plus b minus x के रूप में उसको बदल सकते हैं। ये उसका एक गुण है, ये निश्चित समाकलन का एक गुण है, राइट। तो यही गुण हम यहाँ पे यूज करेंगे, ठीक है।
तो ये i के बराबर है ना? अब हम लिखेंगे i बराबर समाकलन, सीमाएँ यही रहेंगी पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री। हम यहाँ पे गुण क्या लगाएँगे? हर एक कोण में क्या जोड़ देंगे? A प्लस बी मतलब pi by six plus pi by three minus x, ये अपॉन ऐसा ही यहाँ करेंगे sine pi by six plus pi by three minus x cos pi by six plus pi by three minus x, ऐसा करेंगे और यहाँ पे आएगा dx। तो इसको और हल करके आपको क्या मिलेगा? ये होगा पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री, कॉस में जो ये एंगल है pi by six plus pi by three कितना बनेगा? पाई बाय टू बनेगा। और pi by two minus x, cos pi by two minus x क्या होता है? साइन एक्स। तो हमें यही तो बनाना था, अभी यही तो डिस्कस किया था कि किसी तरह यहाँ साइन एक्स आ जाए तो हमारा काम हो जाए। इसी तरीके से यहाँ पे sine pi by two minus x क्या हो जाएगा? कॉस एक्स, और ये cos pi by two minus x sine x, यहाँ आएगा dx। ये किसके बराबर है? आई के बराबर। आप देख रहे हैं आई का एक मान हमारे पास ये था और आई का दूसरा मान हमारे पास ये है। जब हम इस स्टेप में थे हमने ठीक यही प्लानिंग करी थी कि अगर cos x की जगह sin x आकर हमें एक मान और मिल जाए तो इन दोनों को जोड़ के हमारा समाकलन आसानी से हो जाएगा। तो अब आप क्या करेंगे, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर इन दोनों समीकरणों को जोड़ के फिर इसका समाकलन करेंगे। तो दोनों समीकरणों को जोड़ने पर i प्लस आई क्या मिलेगा आपको? 2i बराबर ये और ये आप जोड़ेंगे तो देखिए इनकी सीमाएँ तो बराबर है, पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री, और नीचे इनका हर भी सेम है, ये भी है root sine x plus root cos x, और ऐसे ही यहाँ पे है root sine x plus root cos x, right. और ऊपर ये रूट कॉस एक्स है और ये रूट साइन एक्स है, दोनों का योग करके लिख देंगे और यहाँ आ जाएगा dx। तो आप देख रहे हैं कि ये अंश और हर बिल्कुल सेम बन रहे हैं, तो इनको कैंसिल करके हम वन ले सकते हैं। तो यहाँ से आपको 2i का मान क्या मिलेगा? 2i बराबर समाकलन pi by six to pi by three d x, और इसका समाकलन करने पर मान आएगा x। एक का समाकलन क्या आता है? X के बराबर। तो ये होगा x और यहाँ पे सीमा लगेगी पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री। तो यहाँ से 2i का मान आपको मिलेगा उच्च सीमा माइनस निम्न सीमा। उच्च सीमा है पाई बाय थ्री माइनस निम्न सीमा है पाई बाय सिक्स, तो कितना आएगा ये? Pi by six. Pi by six किसका मान आया? 2i का। तो यहाँ पे अगर 2i का मान पाई बाय सिक्स है तो i का मान कितना आ जाएगा?
पाई बाय ट्वेल्व आ जाएगा, राइट। ये जो टू है इससे यहाँ पे डिवाइड कर देंगे, तो यही तो चाहिए था हमें, आई का मान मतलब इसका समाकलन क्या आएगा, पाई बाय ट्वेल्व। तो चलिए एक शॉर्ट रिवीजन करते हैं पूरा, हमने इसमें क्या क्या किया है। यहाँ पे आपको इस वाले फलन का समाकलन करने के लिए दिया था जिसके में सीमाएं हैं पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री की, मतलब कि एक निश्चित समाकलन है। निश्चित समाकलन के लिए आपको थोड़ी सी गुणधर्म पता थे निश्चित समाकलन के, जिसमें से एक गुणधर्म कैसा था, जिसमें से एक गुणधर्म था समाकलन ए से b f x d x बराबर समाकलन ए से b f a plus b minus x d x. इस वाले गुणधर्म का प्रयोग करके हमने ये बनाया। कैसे? आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इस टेन को पहले हमने साइन और कॉस में तोड़ लिया, फिर उसके बाद इसको थोड़ा सा हल कर दिया। इसको हल करने के बाद हमारे माइंड में ये आया कि अगर इसके साथ प्लस का रूट साइन एक्स भी होता तो ये कैंसिल हो जाते। तो क्या हम यहाँ पे प्लस का रूट साइन एक्स बना सकते हैं? तो इस प्रकार के प्रश्न आपने पहले भी करे हैं कि यहाँ कोई गुणधर्म लगा दिया जाए और ये आई और आई को जोड़ दिया जाए। तो इसको साइन एक्स बनाने के लिए हमने ये वाला गुणधर्म लगाया कि इसकी जो सीमाएं हैं उन दोनों के योग में से एक्स को घटा दो। तो जहां जहां एक्स था वहां वहां हमने पाई बाय सिक्स और पाई बाय थ्री का योग कर और माइनस एक्स कर दिया, और फिर उसके बाद हमने इसको हल किया। Pi by six plus pi by three होता है पाई बाय टू, ये बना pi by two minus x, cos था तो कॉस आ गया, साइन था तो साइन आ गया। Cos pi by two minus x होता है साइन एक्स, और जहां पे आया होता sine pi by two minus x वहां पे कर दिया कॉस एक्स, यहाँ पे प्लस है। और अब ये क्या बन गया, ऐसा ही रूप बन गया। जब आप इन दोनों का योग करेंगे तो आप देख रहे हैं कि दोनों के हर के जो मान है वो एक जैसे हैं। तो इनको जब आप जोड़ेंगे तो यहाँ पे आपके पास root cos x plus root sine x आ जाएगा इसके अंश में, और ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। ये दोनों कैंसिल होके तो हमारा काम हो ही गया पूरा आसान। ये आ गया समाकलन पाई बाय सिक्स से pi by three d x, इसका समाकलन करके पाई बाय सिक्स आ गया। लेकिन ये जो पाई बाय सिक्स है ये टू आई का मान है, क्योंकि आपने इन दोनों को जोड़ा था, तो यहाँ से हमने इसका मान हाफ कर दिया। तो इस प्रकार हमें आई का मान क्या मिल गया, पाई बाय ट्वेल्व। क्लियर? चलिए देखते हैं ये अगला प्रश्न। इसमें हमें ये फलन दे रखा है i बराबर समाकलन zero to pi x d x upon one plus sine x, इसका आपको मान निकालना है। तो जब भी आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कोई एक निश्चित समाकलन आ गया तो तुरंत आपका माइंड उसकी प्रॉपर्टीज पे चला जाना चाहिए, राइट। आप उसके गुणधर्मों को सोचने लगेंगे कि यहाँ पे हम कौन सा गुणधर्म लगा सकते हैं कि इसका समाकलन आसान हो जाए। लेकिन गुणधर्म आप कब लगाएंगे? गुणधर्म तो आप तब लगाएंगे ना जब आपके माइंड में कुछ हो कि आप इसको बनाना क्या चाहते हैं, कि ये कैसा बन जाए कि इसका समाकलन संभव हो जाए, है ना। तो यहाँ पे जो बाधा है ना वो ये x है।
इस x को हटाने के लिए आपको गुणधर्म लगाना है, क्योंकि ये जो x है, इसको रेशनल इस x की वजह से परिमेयकरण करना मुश्किल हो जाएगा। आप जानते हैं कि one upon one plus sine x का अगर परिमेयकरण कर दिया जाए तो one minus sine x upon one minus sine x हो जाएगा, है ना? तो ऊपर तो आएगा वन माइनस साइन एक्स और नीचे क्या आएगा? One square minus sine square x. तो ये हो जाएगा one minus sine x upon cos square x. और इस कॉस स्क्वायर एक्स को अलग अलग ले लें अगर तो ये हो जाएगा sine x upon cos square x. तो आप जानते हैं कि one upon cos square x हो जाता है सेक्स स्क्वायर एक्स माइनस इस कॉस स्क्वायर एक्स को आप अलग अलग तोड़ लेंगे मतलब cos x into cos x में तोड़ लेंगे तो sine x upon cos x तो हो जाता है टेन एक्स और वन अपॉन कॉस एक्स हो जाता है सेक एक्स। आपको इसका भी समाकलन पता है, आपको इसका भी समाकलन पता है है ना? इस प्रकार के प्रश्न अनिश्चित समाकलन में बहुत करे होंगे आपने। तो हमारा मेन एजेंडा है कि ऊपर वन बनाया जाए। तो इस x को वन बनाने के लिए आपको यहाँ पे निश्चित समाकलन के गुणधर्म लगाने होंगे। तो अब सोचने वाली बात यह है कि यहाँ पे हम कौन सा गुणधर्म लगा सकते हैं। आप जानते हैं कि अगर सीमा ज़ीरो से ए होती है, अगर आपके पास zero to a of f x d x इस रूप में कोई एक फलन है जिसका आपको समाकलन करना है, तो ये लिखा जा सकता है zero to a f a minus x के रूप में, है ना? अगर हम इसको ऐसा लिख दें, अगर हम इसको ऐसा बनाने की कोशिश करें, तो आप जानते हैं कि ये x क्या बन जाएगा, पाई माइनस एक्स, और नीचे वन प्लस ये साइन में भी पाई माइनस एक्स हो जाएगा, और साइन पाई माइनस एक्स क्या होता है, साइन एक्स, मतलब ये बन जाएगा pi minus x upon one plus sine x. तो आप देख रहे हैं कि नीचे तो नहीं बदला, ऊपर हो गया पाई माइनस एक्स। जब आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो x में पाई माइनस एक्स जोड़ने पर x कैंसिल हो जाएगा, पाई आएगा, पाई कांस्टेंट है, इसको हम समाकलन से बाहर ले लेंगे, तो हट गई ना ऊपर वाली टर्म। तो चलिए इसको हल करना शुरू करते हैं इस वाले गुणधर्म का प्रयोग करके। तो इस गुणधर्म के प्रयोग से आपके पास आएगा i बराबर जीरो टू पाई x हो जाएगा a माइनस एक्स, मतलब कि pi minus x upon one plus sine, इस x को भी लिखेंगे आप पाई माइनस एक्स और ये dx, ऐसा होगा। इसको लिख सकते हैं zero to pi pi minus x upon one plus sine pi minus x होता है साइन एक्स डी एक्स, ठीक है। ये आया आई का मान। इसको आप समीकरण एक कह सकते हैं और इसको समीकरण दो कह सकते हैं। तो अब हम इन दोनों समीकरणों को जब जोड़ेंगे, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर क्या मिलेगा हमें, चलिए देखते हैं।
समीकरण एक व दो को जोड़ने पर i प्लस आई तो हो जाएगा टू आई। टू आई बराबर समीकरण एक है zero to pi x d x upon one plus sine x plus समीकरण दो है समाकलन zero to pi pi minus x upon one plus sine x d x. ये है। अब इन दोनों में आप देख रहे हैं कि ये जो समाकलन है उसकी सीमाएँ बराबर है, तो इसको हम एक साथ कंबाइन करके लिख सकते हैं जीरो टू पाई, इसके हर भी बराबर है। तो इसका जब आप हल करोगे तो ये एलसीएम आएगा वन प्लस साइन एक्स, ऊपर ये आएगा एक्स प्लस ये आएगा पाई माइनस एक्स, यही आएगा टू आई का मान। क्या किया, इन दोनों का एलसीएम लेके इनको सॉल्व कर दिया। अब आप देख रहे हैं कि ये प्लस का एक्स और माइनस का एक्स कट गए, तो टू आई का मान क्या मिला हमें, समाकलन zero to pi pi upon one plus sine x d x. अब ये पाई जो है ये कांस्टेंट है, इसको आप बाहर भी ले सकते हैं क्योंकि इसका कोई रोल नहीं है समाकलन में। Zero to pi d x upon one plus sine x, right. इतना काम हो गया। अभी हमारा मकसद तो पूरा हो गया, हमारा मकसद था कि ये एक्स हट जाए यहाँ से, है ना। उसके बाद तो हमने इसको तोड़ना है बस। तो ऐसा करते हैं, पहले हम इसको आई के मान में बदल लेते हैं। यहाँ से आई का मान आएगा आपके पास pi upon two zero to pi d x upon one plus sine x. तो अब हमें बस इसको हल करना है, इस वाले समाकलन को, और हमारा काम हो जाएगा। हल करने के लिए आपको पता है हमें क्या करना पड़ेगा, इसका परिमेयकरण करना पड़ेगा। तो चलिए इसका परिमेयकरण करते हैं। तो यहाँ पे i बराबर पाई बाय टू समाकलन जीरो टू पाई, इन सबको ऐसा कैसा छोड़ेंगे, dx upon one plus sine x. Dx upon one plus sine x का परिमेयकरण करने पर आप वन माइनस साइन एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड करवाएंगे, ठीक है। तो यहाँ आपको मिलेगा pi by two zero to pi one minus sine x upon ये आपका हो जाएगा one minus sine square x. A plus B A minus B का सूत्र होता है स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, वही सूत्र हमने यहाँ पे लगाया है। तो pi by two zero to pi one minus sine square x क्या हो जाएगा, इसको आप कॉस स्क्वायर एक्स के बराबर लिख सकते हो। तो इसको हम क्या करेंगे, डायरेक्ट तोड़ देते हैं। One upon cos square x अलग लिखेंगे, minus sine upon cos square x अलग लिख देते हैं, ठीक है। और यहाँ आया dx। इन दोनों का अलग अलग समाकलन करने पर क्या मिलेगा हमें, I बराबर पाई बाय टू समाकलन zero to pi one upon cos square x को आप लिख सकते हैं sec square x d x minus sine upon cos square x के लिए आप लिखेंगे sine x upon cos x into cos x और दूसरे वाले कॉस एक्स को वन अपॉन एक्स के वन के नीचे लिख देंगे। तो ये sine x upon cos x हो जाएगा टेन एक्स और वन अपॉन कॉस एक्स हो जाएगा सेक एक्स डी एक्स। इस तरीके से इन दोनों का अलग अलग समाकलन करेंगे, ठीक है? तो यहाँ से आई का मान आएगा आपके पास pi by two sec square x का समाकलन क्या होता है? टेन एक्स और इसमें आप सीमा लगाएँगे zero to pi minus tan x sec x का समाकलन क्या होता है? सेक एक्स और इसमें भी आप सीमा लगाएँगे ज़ीरो टू पाई, राइट? बस अब काम होने ही वाला है, इसको आप लिखेंगे tan pi minus tan zero minus इसको आप लिखेंगे sec pi minus sec zero. बच्चे यहाँ पे क्या गलती कर जाते हैं कि वो tan pi minus tan zero लिखने की जगह ना टेन पाई माइनस ज़ीरो लिख देते हैं। ऐसा काम नहीं करना, ठीक है? पहले आपको पूरे फलन में उच्च सीमा रखनी होती है और फिर पूरे फलन में निम्न सीमा रखनी होती है और उन दोनों का अंतर निकालना होता है। तो अब तो हल करना बिल्कुल ही आसान हो गया। ये हो गया i बराबर pi by two, tan pi का मान कितना होता है? ज़ीरो, टेन ज़ीरो का मान भी ज़ीरो, माइनस सेक पाई का मान माइनस वन और सेक ज़ीरो का मान प्लस वन। इसको आप हल करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा pi by two minus one minus one minus two, minus two into minus plus two, तो यहाँ पे प्लस टू आ जाएगा। तो आई का मान कितना आ गया? पाई। तो इस पूरे का समाकलन करके आपको पाई मिला, ठीक है।